दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए दोस्तो आज हम आपको एक ऐसे बिजनस आइडिया के बारे में बताएंगे जो एक बार जमने के बाद आपको पूरी लाइफ अच्छी आमदनी देता रहेगा आज हम जानकारी दे रहें कील निर्मान उद्ध्योग के बारे में फ्रेंड कील उद्ध्योग के बारे में पूरी जानकारी जाते हैं तो वीडियो को अंतक जरूर देखें इसमें कच्छे माल और मसीनरी की पूरी जानकारी दी जा रही है साथी आप इस उद्ध्योग को कैसे सुरू करेंगे इस बारे में भी जानकरी दे रहे हैं कील निर्मान उद्ध्योग एक लंबे समय तक चलने वाला उद्ध्योग है कील निर्मान उद्ध्योग के लिए कच्चे माल के तौर पर नेल वायर क्याम सकता होती है Nail wire का प्रियोकर की विविने तरह के कील बनाए जाते हैं ये wire अलग cross section में पाया जाता है इसलिए ध्यान रखे आप जिस तरह की कील का निर्मान करना चाहते हैं उसके अनुसारी Nail wire खरीदे Nail wire और machine की मदद से कील का निर्मान किया जाता है कील का निर्मान मुक्यता दो तरह की machine से होता है एक में कील बनती है और दूसरे machine से इसे पालिस किया जाता है ये दोनों machine एक सेट में आते हैं machine थोरी महेंगी होती है लेकिन एक बार machine लगा ली जाए तो लंबे समय तक इससे कील बनाई जा सकती है ये machine पूरी तरह से सोचालित होती है जिसे आसानी से नियंतित किया जा सकता है machine सोचालित होने की बज़र से कील बनाने की प्रक्या बहुत आसान हो जाती है machine के सामने wire का डायर इस तरह से सेट किया जाता है कि वो गूम सके वायर का एक हिस्सा nailmaking मशीन में लगा दिया जाता है मशीन के चलने पर उस वायर से kill खुद बकुद बननी सुरू हो जाती है एक मिनट में मशीन से कम से कम 200-320 किले बनती है इस तरख से एक दिन में 8 घंटे मशीन की मधद से लगबग 500-600 किले बनाई जा सकती है इसके बाद बारी आती है इन किलो की पॉलिस की, बनी हुई किलो को पॉलिसिंग मसीन में डाला जाता है, पॉलिसिंग से कीले चमकने लगती है तैयार किलो को मार्केट में बेचने के लिए 5 किलो और 10 किलो के बैग में पैकेजिंग की जाती है पैकेजिंग के लिए चूट के बोरे का प्रियोग अच्छा होता है, ये मजबूत होती है ध्यान रहे, कीले नुक्लिली होती है, इसलिए इन्हें प्लास्टिक के बैग में पैक ना करे, इसके फटने का डर रहता है अब बात आती है कील उद्धियों की मार्केटिंग की, इसकी मार्केटिंग हार्डवेर मार्केट में की जा सकती है यदि आप कील निर्मार उद्धियों किसी गाओं कस्पे में सुरू कर रहे हैं तो नजदी की सहर के होलसेल मार्केट में सप्लाई दे सकते हैं यदि आप किसी सहर में कील निरमान उद्धोग सुरू कर रहे हैं, तो सहर के होल सर्मार्केट और छोटे बड़े हार्ड़वेर दुकान में सप्लाई दे सकते हैं। इसके अलावा सहर के आसपास के छोटे बड़े कज़वों के हार्डवेर दुकानों में भी इसकी सेलिंग की जा सकती है। कील निर्मान उद्धोग सुरू करने के लिए कम से कम एक हजार स्क्वार फिर जगह की और कम से कम 10 लाग रुपे की आव सकता होगी। जिसमें कील बनाने के लिए कच्चा माल, इलेक्रिसिटी सेट अप मसीन, आदी सभी कुछ सामिल है। इसमें जगह की कीमत या किराय को सामिल नहीं किया गया है क्योंकि गाओं या सहर के हिसाब से किराय में कापी अंतर होता है। कील निर्मान उद्योग में बचत कापी होती है। आप इस बात से ही अंदाजा लगा सकते हैं कि एक किलो कील बनाने के लिए कच्चा माल छोड़ के कम से कम 2 रुपे लागत पड़ती है। यदि सभी तरह के मैनुफेर्चरिंग कास्ट छोड़ दिया जाए तो प्रती किलो ग्राम पर 5-6 रुपे का लाब होता है। इस तरह से मैने भर में 60,000 से 70,000 रुपे तक ही कमाई होती है। किल निर्मान उद्योग शुरू करने के लिए लाइसेंस आधी की प्रक्या जरूर पूरी कर ले। किल निर्मान उद्योग इस पात उद्योग से सम्मधित होने की बज़ा से लाइसेंस लेना बहुत आवरसक है। लाइसेंस के लिए अपने लोकल आथरिटी को आविदन पत्र दिया जा सकता है, यहां से बहुत जल्दी आपको लाइसेंस प्राप्त हो जाएगा. हमें उम्मीद हैं, आपको हमारा यह बिजनेस आइडिया पसंद आया होगा. इस बारे में अन्य कोई जानकरी चाते हैं, तो कमेंट बाक्स में लिखें. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, एक नए बिजनेस मंत्रा के साथ. गुड़ बाई! एक नए बाई!